एक बार पुने आपका स्वागत है हमने अपने पिछले वीडियो में किस प्रकार से आंसिक आउकलन निकाले जाते हैं इसके बारे में विस्तार से चर्चा की थी कि क्या होता है आंसिक आउकलन और कैसे निकाले जाते हैं उसी करम में आद के इस वीडियो में हम यह जानेंगे कि उच्छ क्रम के आंशिक औकलन कैसे निकाले जाते हैं यह कोई ऐसा हो जिसका एक से अधिक और आपकों करना हो तो एसे स्थिति में उसके अंशिक और आऄकुलं किस प्रकार से केल्कूलेट किए ज opens track करें गह GC जैसे यह कोई फ़लन है उस function of x जैड दिजिकल तो function of xy तो डेल जैड़ डेल एक्स के संदर में और डेल जैड़ डेल यह यह के संदर में जो कि हमने पहले वाले वीडियो में सीखाता अब इसी का उच्छ करम का मतलब आउकलन का वापिस से आउकलन किया जाए तो उसको उच्छ करम का कहा जाता है जैसे यह फ़लन का जो पहले एक्स के साथ आपने आउकलन किया जैड जैड इस इकल टू function of x तो डेल जैड़ डेल एक्स यह उसको लिख सकते अगर हम बापिस x के साथ एक्स अउकलन करें तो यह हो जाएगा डेल डेल एक्स डेल जैड बाइड डेल एक्स यह इसको लिखेंगे फंक्शन ऑफ एक्स यानि क्या यदि किसी फलन का कि पहले एक्स के संदर में आउकलन करें कि वह बाद में भी एक्स के संदर में आउकलन करें दो बार एक्स के संदर में किया तो यह हो जाएगा फंक्शन ऑफ एक्स एक्स यह पहला आउकलन यह दूसरा आउकलन कि अगर मान दीजिए फैल किसी फ़लन का पहले एक्स के संदर में आउकलन करें तो यह बोलथ यह किसी पर पहले आपको और अगर मैं इससा और यह संदर में तो बाद में यह संदर में तो इसको बोलेंगे फॉंक्शन ओफ फॉंक्शन ओफ एक्स यानि क्या आपको यह संदर फेल देल इस्कॉरर जेड इपॉंड। इसकॉरर यानि पहले एक्स के संदर में फलंका को पहले एक्स के संदर में अग्प वाद में भी दो अक्स के संदर निसका अक्स की रेका है एक Polski फिर शिकली वाइटल सुझाद स्कार्ट नमरे से सनदर में यह संदर में करें सब्सक्राइब जेट बाइद एक्स किसके संदर में और इसका देल वाइड दी वाई करें यानि फॉंक्षन ओफ वाई एक्स है तो यह पहले एक्स के और बाद में वाई के संदर में यदि कोई फ़लन पहले y के संदर में करें तो del z by del y तो यह हुआ पहले y के संदर में और इसका बाद में हम x के संदर में करें del by del x तो इसको लिखेंगे function x y यानि पहला यह है second यह है यह पहले हमने इसका y के संदर में किया दूसरी बार हमने इसका x के के संदर में किया और अगर को फॉलन डेल डेल वाई है इसका वापिस हमने वाई के संदर में किया तो इसको भलेंगे फंक्शन वाई-वाई यानि पहले वाई के संदर में और दूसरी बार भी वाई के संदर में इस प्रकार से जो उच्छ क्रम के आउकलन होते हैं इसमें पह सब्सक्राइब करेंगे तो आपको सब्सक्राइब किस प्रकार से उच्छ क्रम कि निकाले जाते हैं इसके लिए आपको क्या करना पड़ता है एक से अधिक बार आउकलन हम करते हैं तो उस प्रकार के आउकलनों को हम बोलते हैं कि यह जो है जैसे मैं सवाल ले देता हूं जैड़ इस इकल टू एकस वाऌी और वास इस लोग अब इस में आपको देखें था फांग्शन एस निकालिये फॉए निकालिये फंक्शन मरे यहह लिजख सकते हैं जैड एकस निकालिये जैड एक्स वाईेन निकालिये और जैड वाई वाई एक की बाते form जैक से भिए बता सकते टो टो दे शीकिन बरबर दे रखांए एकस य प्लस एकस डॉटूट्स लोग एकस वाई है हई है क्यों जान है या इस यहां पर दो फंक्शण है विए हम ने पहले एक्स के संदर में आउकलन किया तो देखिए एक्स के संदर में करेंगे तो य हो जाएगा तो यह अगर आप इसको अलग से खोल करना चाहिए तो जैट बराबर एक्स वाई डेल जैट वाई डेल एक्स प्रतम फलन गुणा दित्य का आउकलन प्लस दित्य फलन गुणा प्रतम का आउकलन नीचे जाएगी और संक्या का आउकलन उपर आएगा प्लस दित्य फलन लोग एक्स वाई और इसका एक्स के साफेक्स क्या होगा एक क्या किया एक्स के साफेक्स अउकलन किया तो एक्स का तो एक हो गया तो बचा वाई अब यह प्रतम फलन यूका ही सेकंड फलन को यूका ही रखा तो यह वाई और सेकंड फलन यूका ही और ए y से y कर गाये एक्स एक्स कर गए तो 1 प्लस लोग एक्स कोई अब इसका दूबार में सक्षिक करें तो यह ज़ाएंगा डेल जेड वापिस डेल ऐल डेल एक्स करें बाइट इसको दिखेंगे डेल कि लिए किया है किल मैं किया बावरा इस Kayla दोबारा एक की सस्फिया आप देखिए मैं इसका वाई के साफ करून्स करहें तो यह जर्ड़ ऑइलben एक्स का मैं डल ऑइल बाइल वाई वाई या साफ करों तो यह यह किया क्या होगा एक्स क्या क्या यक्स किया देल जड़ डेल एल एक्स का तो यह लोग के साथ पूरी संख्या नीचे गई और एक्स वाय का आउकलन हम दिखेंगे तो एक्स आएगा function of xx निकाल लिया function of yx निकाल लिया यह मान आया 1 plus 1 by y और पहले वाला जो मान आया था इसका दुबारा x के सपेक्स करेंगे तो 1 by y आया था इसका 0 हो गया इसका 0 हो गया 1 by xy और उसका उपर y से y multiply हुआ तो आपका 1 by x आया अगला देखिए मैं पहले इसका क्या करना है मुझे function of y निकालना यानि जेड़ वाई इसका जेड़ वाई आप लिख सकते हैं यह function of y लिख सकते हैं तो य के सापेक्स करना है तो यह तो बच गया एक्स प्रथम फलन गुणा दित्य का आउकलन वाई के सापेक्स करेंगे तो यह एक्स आएगा तो यह आया देल जेड़ वाई डेल वाई इसका आप मैं एक्स के सापेक्स करूं तो आएका डेल जेड़ वाई का हमने किया देल वाई डेल एक्स पर तो यहाँ आपके तो इसका क्या था function of xy function of xy भी वाइब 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 अगली चीज़ अगर इसको दुबारा वाइब के साफिक्स करना देल जेट वाइब डेल वाइब करना दुबारा वाइब करना तो यह प्लस हर गुना अंस का उकलन मैंनस अंस ब्दा हर का वकलन बटे हर का इसकोर भाक्ता निम लगा तो हर गुना य के साफिक से आपकोर एक बटे देख तो यह आएगा माइनस का एक्स बटे वाइब स्कुर्ड तो function of yy हुझाएगा माइनस प्रकार से देखिए बहुत सामाने बीटोब से उंच्छ क्रमप आउकलन पूछे जाते हैं तो अभी इस वीडियों कुछ और सवाल देगे जिसमें आपको अच्छी तरीके से उंच्छ क्रम के आउकलन किस प्रकार्ण से किये जा सकते हैं इसके बारेमें आपको विस्तार से जनकारी प्रात हुआएगी मैं यह सवाल लेता हूं जेड बराबर दे रखा है लोग x square plus y square तो z x x z x y z y x z y y निकालो वैस सिंद करो दो चीज पूछ ली वैस सिंद करो del square z by del x square plus del square z by del y square का मान के आएगा 0 दो चीज पूछ ली क्यूशन पूछा है कि z बराबर आपको दे रखा है z बराबर आपको दे रखा है लोग x square plus y square तो पहली चीज हमको दो बार x के साफ एक सबकल करना है z x x यानि x के साफ एक साफ एक साफ एक साफ लोग के साफ पूरी संक्या नीचे जाएगी और संक्या का आउकलन उपर एक्स के साफ एक्स आउकलन किया तो मैंने क्या किया लोग के साफ पूरी नीचे संक्या रही संक्या का आउकलन में उपर कर दिया मैं इसका दुबारा एक्स के साफ एक्स करता हूं तो क्या होगा इसको लिखेंगे डेल बाइड एक्स डेल बाइड दी एक्स क्या इसको लिख divided by x square plus y square का whole square तो यहां माना जाएगा आपका 2x square plus 2y square minus 4x square upon x square plus y square का whole square हम लिए सकते 2y square minus 2x square upon x square plus y square का whole square यह आया del square z by del x square का मान के आया 2y square minus 2x square upon x square plus y square का whole square अब देखिए यह हमने एक मान लिए अब अगर मैं इसका x के साफ x यह x के साफ x वापिस से करते हैं यह देखिए x के साफ x किया हुआ है यह हमने क्या किया देल z by del x किया हुआ है यह इसको लिए ठिकता है z x के साफ x यह तो पूरी संख्या नीचे की लिखा अंस का उकलन 0 माइनस अंस को यह लिखा हर का उकलन 2y divided by x square plus y square का whole square तो यह यह डेल square z by del x del y इसका मान आया माइनस 4xy upon x plus y x square plus y square का whole square अब देखिए बहुत सिंपल है नीचे वाली संख्या कोई कोई रखा उपर वाली का उकलन क्या फिर उपर वाली कोई कोई रखा नीचे का कि माइनस पूरी संख्या नीचे के पूर संख्या का है और मेर्य को नग से अव कलना करना है तो माइनस 2y को यह कोई रखा नीचे वाली का उकलें 2y बटे x square प्लस y square का whole square भागता नियम लगाया तो यहां आएगा 2x square माइनस 2y square upon x square प्लस y square का whole square तो यह आपका हो गया del square z by del y square का मान हो गया 2x square माइनस 2y square upon x square plus y square का whole square अब देखिये अगर मैं एक बार वाई के साफ एक्स कीया हुए उत इसको अक्ष्ण करो हो है तो इसको लेखेंगे जेड एक्स वाई पहरी बार वाई के साफarts है जैसे को सबुक्रick देजिय्ट वाई का अउकलन कर रहा हूं br लस्के सापक, तो इसको लिखेंगे दीज़ेड जेड वाइड वाइड एल वाइड एल एक्स अब इसका में अपनेको एक्सके सापक्स करना है तो नीचे वाली सेक्षिया को यूँगा यूँँगा रखा हर गुणा अंस का आउकलन 0 माइनस अंस गुणा हर का आउकलन x के सापे 2x divided by x square plus y square का whole square तो यह माइनस का 4 x y upon x square plus y square का whole square तो यह आपका यह del square z by del y पहले है del x बाद में है तो माइनस का 4 x y upon x square plus y square का whole square अब देखिए दो चीज़ इसमें सिद्ध करनी है पहली चीज़ इसमें सिद्ध करने के लिए पूछा गया है कि सिद्ध करो कि z x y बराबर होता है z y x पर एक सवाल यह भी कई बार पूचा जा सकता है तो यहां देखिए z x y z पहले यह x और यह y यह रहा है माइनस का 4 x y upon x square plus y square का whole square बराबर माइनस का 4 x y x square plus y square का whole square प्रूव हो गया यह दोनों मान बराबर है हमेशे फंक्शन आफ हमेशे फंक्शन x y बराबरता है function y x को इसा भी सवाल ले लीजे इसमें यही result आने वाला है function x y का function y x के साप x होगा तो एक ही result आएगा इन दोनों का सेम ही आएगा दूसरी चीज़ देखिए अब देखिए दूसरी चीज़ यह पूछी गई है कि z square del square z by del x square plus del square z by del y square आपको किसके बराबर सिद करना है जीरो के बराब सिद करना है तो यहां इसका माल है यह रहा 2 y square minus 2 x square upon x square plus y square का whole square plus 2 x square minus 2 y square upon x square plus y square का whole square लगुतम लेंगे आपस में plus minus कर गए तो जीरो यह बात प्रूब होगी तो इस प्रकार से दित्तित्रम के जब आंसिक आउकलन पूछे जाते हैं तो हमको क्या करना है simply पहले x之 करना है दुबारा भी converuard पूचा गया है तो उसी जोUD मे मोचलन से प्राफिकिटर है उसका दुबारा एक्स के सपफिक्सry करना है या मिदे कि पहले एक्स के सपना गया एक्स करना है दूसरी ब़ार वाई के सपना है इस प्रकार से उच्छ क्रम के आंशी का उकलन निकाले जा सकते हैं, कुछ और सवाल हम नेक्स वीडियो में लेंगे, जिसमें हम आपको अपन डिसकस करेंगे कि उच्छ क्रम के आंशी का उकलन और किस प्रकार से निकाले जा सकते हैं, मैं समझता हूँ यह वीडियो आपके ल प्राइगा नन्यों